Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So आज की क्लास में क्लास ट्वेल्थ का टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं दोस्तों, and the name of the topic is vector product. तो हमने लास्ट uh, क्लास में मैंने आपको प्रोडक्ट पढ़ाया था कि प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स। ओके, थोड़ा सा मैं इनिशियल बता देता हूँ जो हमने लास्ट क्लास में करा है। तो आपको याद होगा कि हम टॉपिक चल रहे थे, जब the name of the topic was product of vector. अब प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर मैंने कहा था कि दो टाइप के होते हैं बच्चों, है ना। प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर दो टाइप के होते हैं। अब इसमें याद रखना है कि आपको दो वेक्टर का प्रोडक्ट आप कर रहे हो, one of the vector is given vector A और सेकेंड वेक्टर वेक्टर बी है। देखिए दोनों को टर्मिनस हैं। क्या है बेटा, दोनों को टर्मिनस हैं। And then only you can take this angle theta when the two vectors are coterminous. Okay, so this is vector A, this is vector B. और कुछ ऐसे प्रोडक्ट आप डिफाइन करते थे, एक जिसमें रिजल्ट जो था स्केलर आता था। Okay, result is equal to scalar. Okay, तो ऐसा प्रोडक्ट जिसमें स्केलर रिजल्ट आए, मतलब ए वेक्टर का आप बी वेक्टर के साथ मल्टीप्लाई करें और आंसर जो आए वो वेक्टर नहीं आए, वो एक स्केलर क्वांटिटी आए, ऐसे प्रोडक्ट को हम डॉट से शो करते थे और ये प्रोडक्ट कहलाता था डॉट प्रोडक्ट। एक साथ में एक और प्रोडक्ट हमने डिफाइन किया कि ऐसा ऐसा प्रोडक्ट जिसमें जो रिजल्ट वेक्टर बनेगा, जो आपका आंसर आएगा, वो कैसा वेक्टर क्या आएगा, वेक्टर आएगा। मतलब आपके पास एक डायरेक्शनल क्वांटिटी आएगी। I mean to say if you multiply with A with vector B then you will have vector C. Okay, so this we इस, इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते थे, by using a cross. Okay, तो ये हम क्रॉस प्रोडक्ट कहलाता था। आज हमको यही क्रॉस प्रोडक्ट हमको पढ़ना है। ओके, क्रॉस प्रोडक्ट हम पढ़ने जा रहे हैं। हमको पूरा पूरा हमको कहाँ तक ओरिएंट करना है, हमको केवल क्रॉस प्रोडक्ट की तरफ ही ध्यान लगाना है। चलिए, तो क्रॉस प्रोडक्ट की डेफिनेशन सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूं कि vector A cross vector B का मीनिंग क्या होता है बेटा। तो vector A cross vector B का मतलब होता है वेक्टर ए को वेक्टर बी की तरफ आप टर्न करो। वेक्टर ए को वेक्टर बी की तरफ आप क्या करो, टर्न करो। फॉर एग्जाम्पल, आपने कभी कोई रिंच या आपने कोई नल अगर खोला है तो बेटा नल में आपकी दो उंगलियां रहती हैं, देखिए, और आप फील करेंगे कि कुछ इस तरीके से आप नल को खोलते हैं, वेक्टर ए वेक्टर बी, ये आप इस तरीके से इसको इधर की ओर घुमाते हैं। ओके, इधर की ओर। तो नल क्या होता है, खुलता है बेटा। नल क्या होता है, खुलता है। और नल खुलेगा तो कहाँ की ओर जाएगा बेटा, बोलो, ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा, बताइए, कहाँ आ जाता है नल खुलता है तो? अरे भाई ऊपर की ओर जाता है ना। टैप जब आप नल को खोलते हैं तो इस तरीके से ए को बी की तरफ टर्न करते हैं अपनी दो उंगलियों को, तो ए जो ए को बी की तरफ टर्न करने से एक वेक्टर ऊपर की ओर मुड़ता है, यस और नो, है ना। So this is A cross B. ये जो वेक्टर ऊपर की तरफ जाता है ये कहलाता है ए क्रॉस बी।
जब आप ए को बी की तरफ मोड़ते हैं तो इसके दोनों के परपेंडिकुलर, ये देखिए ध्यान से, यहाँ पर ये एंगल भी कितने डिग्री है? 90, और ये एंगल भी कितने डिग्री है? 90। मतलब ए क्रॉस बी वेक्टर जो है बेटा वो ए और बी दोनों ही प्लेन के परपेंडिकुलर होता है। अगर मैं पैरेलल बन दूं, देखिए इसके, ये इसको मैं अगर मैं इसको कंप्लीट करूं डायग्राम इसका इस तरीके से, ये देखिए, तो हाँ ये देखिए, ये आपको दिख रहा है, ये क्या है? ए बी का प्लेन है ये, यहाँ ए बैठा है, यहाँ बी बैठा है। तो what is this? This is plane of vector A B. ये जो वेक्टर ए बी का प्लेन है, ओके। तो vector A B plane containing vector A and vector B, इसको मैं क्या कह सकता हूँ? This is the plane containing vector A and vector B. बेटा ये दोनों वेक्टर्स को रखता हुआ एक प्लेन है, है ना, वेक्टर ए को और वेक्टर बी को। और वेक्टर ए क्रॉस बी क्या है? दोनों के परपेंडिकुलर है, दोनों के क्या है? परपेंडिकुलर है। तो याद रखिएगा कि जो वेक्टर ए क्रॉस बी होता है बेटा वो ए के भी परपेंडिकुलर होता है, और वेक्टर ए क्रॉस बी जो होता है बेटा वो वेक्टर बी के भी परपेंडिकुलर होता है। ओके, तो एक बार क्या हुआ, एग्जाम में एक बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लिया बच्चों से और बच्चे बेचारे सॉल्व करने लग गए। क्या क्वेश्चन था? क्वेश्चन था vector A cross B dot vector A क्या होगा, और दूसरा है vector A cross B dot vector B क्या होगा। ओके, देखो बहुत सिंपल है भाई, ए क्रॉस बी और ए एक दूसरे के क्या है? परपेंडिकुलर है, तो इनके बीच का एंगल कितने डिग्री होगा बेटा? 90 डिग्री। और डॉट प्रोडक्ट में अगर दो वेक्टर के बीच का एंगल 90 डिग्री होता है तो आप बिना कुछ करे जवाब दे सकते हैं, आंसर will be zero, है ना। इसका भी आंसर कितना होगा? जीरो, क्योंकि भाई ये दोनों के परपेंडिकुलर है, बी के भी परपेंडिकुलर है और ए के भी परपेंडिकुलर है। क्लियर हो गया? तो जब आप ए और बी को, ए को बी की तरफ टर्न करेंगे तो ए क्रॉस बी कहाँ जाएगा? ऊपर की तरफ। अब आप सोचिए, बट आप यदि नल को टाइट कर रहे हैं, बंद कर रहे हैं, देन इन दैट केस आप क्या करते हो? तब आप बी को ए की तरफ टर्न करते हो। आप कल्पना करो, आपको समझ में आ जाएगा। ये बी है और ये ए है, आपके सामने वाटर बॉटल रखी हुई है। आप वाटर बॉटल का अगर ढक्कन आप टाइट करते हैं, ये देखिए ए को बी की तरफ टर्न करना, तो आप जो है वाटर बॉटल में देखिए एक आपका अंगूठा राइट साइड जाएगा और ये आपका पीछे जाएगा, that is turning A towards B. Okay, but जब आप बॉटल को टर्न करते हैं देखिए तो ये आपका इधर जाता है और ये सामने आता है, है ना। तो डायग्राम पे मैं दिखाता हूँ, अभी तो मैं प्रैक्टिकली हाथ में बॉटल लेके मैंने बच्चों को बताया। So if you turning A towards B, तो देखिए आपका जो है यहाँ पे ए है और ए को आप कहाँ की तरफ लेके जाते हैं घसीट के? बी की तरफ। कहाँ लेके जाते हैं बेटा?
बी की तरफ। सॉरी उल्टा कर दिया मैंने, ये बी लिया था मैंने और ये ए था। तो पहले आप ए को बी की तरफ फोल्ड कर रहे थे, अब आप बी को किसकी तरफ फोल्ड कर रहे हैं? ए की तरफ। क्लियर है? तो अगर आप बी को ए की तरफ फोल्ड कर रहे हैं तो बेटा जो प्रोडक्ट जनरेट होगा वो कहाँ की तरफ जाएगा? डाउनवर्ड। कहाँ जाएगा बेटा?
Down
डाउनवर्ड। जैसे नल आपका होता है डाउनवर्ड जाता जाता है बेटा। तो ये देखिए, तो इस समय बेटा जो वेक्टर जनरेट होगा that is called B cross A, that is called B cross A.
B cross
ये जो वेक्टर जनरेट होगा वो कहेगा बी क्रॉस ए, मतलब इसे समझ में आ रहा है कि आप बी को ए की तरफ फोल्ड कर रहे हैं। Okay, so you are moving A towards B, okay, and you are moving B towards A. अच्छा, इसकी डायरेक्शन देने के लिए एक बहुत ही कन्वेंशन फिजिक्स में चलता है, that is called right hand thumb rule. क्या चलता है बेटा? Right hand thumb rule. Okay, right hand thumb rule या मैक्सवेल राइट हैंड रूल से भी आप इसकी डायरेक्शन दे सकते हैं। तो क्या होता है बेटा, इसको आप जो है, जैसे ये अपने पास में वेक्टर सिस्टम दिया गया है, आप, आप जो है अपनी उंगलियों को इस वेक्टर के फोल्ड में मोड़ो, मतलब जैसी जैसा ये कर्ल हो रहा है वैसे आप मोड़ो। ओके, तो देखिए आपका अंगूठा जो है ऑटोमेटिकली कहाँ सेट हो जाएगा बेटा? इधर की ओर। आपका जो थंब है ये बेटा ऑटोमेटिकली यहाँ सेट हो जाएगा, है ना। ये देखिए मैंने येलो कलर से क्या बनाया है, थंब बनाया है, और आप जो है अपनी उंगलियों को कुछ इस तरीके से मोड़ रहे हो, and this is your palm. ये ऐसे आपका हाथ जा रहा है। तो आप महसूस कर पा रहे हैं व्हाट इज गोइंग देयर. तो आप देखिए यहाँ पे महसूस करिए कि आपका ए वेक्टर बी वेक्टर की ओर क्रॉस हो रहा है, ए बी की तरफ मुड़ रहा है। तो अंगूठा जिस डायरेक्शन में जाएगा that is the direction of A cross B, ठीक है ना। फिजिक्स में इसका बहुत यूज है बच्चों, बहुत ज़्यादा यूज है फिजिक्स में, है ना, ए क्रॉस बी। फिजिक्स में आपको पता होगा जब कोई कंडक्टर होता है, एक स्ट्रेट लाइन कंडक्टर होता है और इसका हमको मैग्नेटिक फील्ड पता करना पड़ता है, तो मैं इसकी डायरेक्शन में अपने अंगूठे को लगा लेता हूँ, ओके, और जिस तरफ उंगलियां मुड़ती हैं, अंदर की ओर जाती उंगलियां, वहीं मैग्नेटिक फील्ड कन्वे होता है। ओके, क्लियर। चलिए, तो फिजिक्स की बात अभी ज़्यादा नहीं करते हैं, मैथ्स पे ही रहेंगे। So this is B cross A. बोलिए क्लियर हो गया आपको? ये क्या है आपका बी क्रॉस ए, मतलब बी का ए की तरफ फोल्ड होना। तो आपको एक रिजल्ट मिल रहा है यहाँ पर, बहुत इजी रिजल्ट आपको मिल रहा है। देखिए वो रिजल्ट क्या है, उस रिजल्ट की मैं बात करता हूँ। वो रिजल्ट ये है बेटा कि, आ, ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए में थोड़ा सा डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है आपने देखा है? आपने ये देखा है कि ए क्रॉस बी जो है, that is A cross B is not equal to B cross A, है ना। ए क्रॉस बी कहाँ जा रहा है? अपवर्ड जा रहा है, और बी क्रॉस ए कहाँ जा रहा है? डाउनवर्ड जा रहा है। तो दोनों एक दूसरे के इक्वल कभी नहीं हो सकते, है ना। बट सर डॉट प्रोडक्ट में आपने क्या पढ़ाया था? डॉट प्रोडक्ट में मैंने आपको पढ़ाया था कि A dot B equal to B dot A. याद आ गया आपको? वहाँ पे डॉट प्रोडक्ट में matrix multi sorry vector multiplication commutative होता था, कि आप आगे पीछे किसी को भी कर सकते हैं, बट यहाँ पे कम्यूटेटिव नहीं है। Here A cross B is not equal to B cross A. यहाँ पे ए क्रॉस बी जो है बेटा वो बी क्रॉस ए के इक्वल नहीं है। क्लियर हुई ये बात? ठीक है ना? यहाँ ए क्रॉस बी जो है बी क्रॉस ए के इक्वल नहीं है, तो क्या है इक्वल? ए क्रॉस बी ऊपर जा रहा है अगर, और बी क्रॉस ए कहाँ जा रहा है बेटा? डाउनवर्ड जा रहा है। तो मैं लिख सकता हूँ ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट वेक्टर है, नेगेटिव वेक्टर है। So I can say B cross A is the negative of A cross B. ये याद रखिएगा, जो बी क्रॉस ए होता है बेटा वो ए क्रॉस बी का क्या होता है? नेगेटिव होता है। क्या होता है? नेगेटिव। क्लियर हो गया? यस। तो दो वेक्टर यहाँ पे कम्यूटेटिव तो नहीं होते हैं, बट एक दूसरे के नेगेटिव होते हैं। चलिए अगली चर्चा करते हैं। अगली हम पढ़ते हैं क्रॉस प्रोडक्ट की डेफिनेशन। अभी तो मैंने आपको इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस समझा दिया है, अब मैं आपको इसकी डेफिनेशन बता रहा हूं क्रॉस प्रोडक्ट की। क्या होती है क्रॉस प्रोडक्ट की डेफिनेशन? डेफिनेशन समझने के पहले मुझे आपको बताना पड़ेगा ए क्रॉस बी का unit vector. Okay, unit vector of A cross B. ये देखिए unit vector of A cross B. पहले आपको इसको समझना पड़ेगा बेटा। आपके पास में एक वेक्टर वेक्टर ए है और एक वेक्टर वेक्टर बी है आपके पास में। ये देखिए वेक्टर बी है। तो मैंने आपको बता दिया कि वेक्टर ए और वेक्टर बी में अगर आप वेक्टर ए को वेक्टर बी की तरफ टर्न कर रहे हैं, ए को नीचे ले लीजिए, बी को ऊपर ले लीजिए, क्योंकि मैं चाहता हूं कि हमारा डायग्राम अच्छा बने और सबके सब अपवर्ड बने। तो ए को आप बी की तरफ टर्न कर रहे हैं, देन बेटा राइट हैंड थंब रूल से direction of A cross B कहाँ बनेगी बेटा? ऊपर की तरफ, ऐसी। बोलिए बनेगी कि नहीं बनेगी? मतलब अभी आप क्या कर रहे हैं, टैप को खोल रहे हैं या ढक्कन को खोल रहे हैं, तो बेटा ए क्रॉस बी कहाँ जाएगा? ऊपर की ओर जाएगा कि नहीं जाएगा?
हाँ।
ओके, ए क्रॉस बी ऊपर की ओर जाएगा। अब बच्चों ये देखिए ए क्रॉस बी खुद में एक वेक्टर है, खुद में एक क्या है? वेक्टर है। तो इसका भी तो यूनिट वेक्टर कहीं ना कहीं होगा बेटा। ए क्रॉस बी कहाँ जा रहा है बेटा? ए के भी नॉर्मल है और बी के भी नॉर्मल है। तो ए क्रॉस बी को हम बोलते हैं बेटा नॉर्मल वेक्टर। क्या बोलते हैं बेटा?
नॉर्मल।
नॉर्मल का मतलब परपेंडिकुलर वेक्टर। ओके, अब इस परपेंडिकुलर वेक्टर का भी तो कहीं पर एक कदम होगा, तो उस एक कदम को हम बोलते हैं बेटा नॉर्मल वेक्टर को निशान क्या होता है बेटा? एन वेक्टर। क्या होता है बेटा? N vector.
एन।
और इस एन वेक्टर का जो एक कदम होता है बेटा that is called N cap. क्या कहलाएगा बेटा?
एन के।
N cap. मैंने आपको पहले भी बताया है कि नॉर्मल वेक्टर का जो यूनिट वेक्टर होगा that is called N cap. किसी वेक्टर का यूनिट वेक्टर ए वेक्टर का ए कैप होता है तो एन वेक्टर का क्या होगा बेटा? एन कैप। तो नॉर्मल यूनिट वेक्टर मतलब अपवर्ड डायरेक्शन में या डाउनवर्ड डायरेक्शन में या नॉर्मल डायरेक्शन में वन एक कदम का जो वेक्टर जनरेट होगा। So how can you answer? N cap equals to given vector upon उसका मैग्नीट्यूड। बताया आपको मैंने, एन वेक्टर अपॉन उसका मैग्नीट्यूड। आप इसको चाहें तो सिंपली एन ऐसे आप ऐसे भी लिख सकते हो, क्योंकि आप जान चुके हो कि कुछ नहीं लगाओगे तो मैग्नीट्यूड ही काउंट होगा। चलिए तो मैं वैल्यू पुट करता हूँ। देखिए बेटा, एन वेक्टर तो एन की जगह कौन है बेटा? A cross B. So this is A cross B upon mod of A cross B. जी बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, बहुत काम का फॉर्मूला आपको एग्जाम में आता है ये। ओके, ए क्रॉस बी, तो ये आपका कहलाएगा क्या? नॉर्मल यूनिट वेक्टर। ठीक है भाई, ये आपका कहलाएगा नॉर्मल यूनिट वेक्टर, किसके? ए और बी के। चलिए अच्छी बात है, अब हमारे पास नॉर्मल यूनिट वेक्टर मिल चुका है। अब देखिए, आपको मैं एक बार याद दिला दूं कि किसी भी चीज़ को वेक्टर देने के लिए, किसी भी चीज़ को वेक्टर देने के लिए किस चीज़ का यूज़ करते हैं? यूनिट वेक्टर का। किसका यूज़ करते हैं? यूनिट वेक्टर का। ठीक है ना। चलिए अब आगे देखते हैं, आगे क्या देखना है। आ, आगे हमें पढ़नी है डेफिनेशन। जी हाँ, मैं आपको बता रहा था definition of A cross B, of cross product, और you can say A cross B. तो देखिए डेफिनेशन क्या होती है ए क्रॉस बी की बेटा। ए क्रॉस बी की डिफाइन करते हैं हम, what is A cross B? A cross B is defined as first vector का मैग्नीट्यूड इंटू सेकेंड वेक्टर का मैग्नीट्यूड इंटू इनके बीच का एंगल साइन थीटा। पिछले बार ए डॉट बी में क्या होता था? Mod A mod B cos theta. इस बार है mod A mod B sine theta. अब सर ये भी स्केलर क्वांटिटी है, ये भी स्केलर क्वांटिटी है, ये भी स्केलर क्वांटिटी है, तो मैग तो इनको वेक्टर कौन देगा? अरे भाई वेक्टर कहाँ जाता है? ए और बी के परपेंडिकुलर, और इसको जिसका वेक्टर यूनिट वेक्टर क्या होता है? एन कैप। क्या होता है बेटा?
N
एन कैप। तो इनको वेक्टर देने का काम कौन करेगा बेटा? एन कैप करेगा, एन कैप करेगा। क्लियर हो गया? So this is vector A cross B की डेफिनेशन है ये। Vector A cross B equal to mod vector A mod vector B sine theta N cap. Clear हुआ कि नहीं हुआ? ये डेफिनेशन आप याद कर लीजिए, इससे सारे फॉर्मूले आपके आगे के बनेंगे, ठीक है ना। तो यदि पूछा जाए कि वेक्टर ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड कितना है, ये है ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड, इतना पार्ट मैग्नीट्यूड है, और ये पार्ट किसका है? डायरेक्शन का। किसका है ये पार्ट?
direct
डायरेक्शन का है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
भाई ये पार्ट मैग्नीट्यूड है, ये पार्ट क्या है, डायरेक्शन है। अगर मैं इसका मैग्नीट्यूड ले लूँ आपके लिए, चलिए ले ही लेता हूँ, तो वेक्टर ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड क्या बनेगा बेटा? देखो वेक्टर ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड ले लिया मैंने, तो वेक्टर ए का मॉड तो ए ही होगा क्योंकि वो तो वैसे ही स्केलर है, और ये भी होगा बेटा बी, ओके, और ये क्या हो जाएगा मॉड ऑफ साइन थीटा और मॉड ऑफ एन कैप। और आपको पता है कि किसी भी यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना होता है, वन, नाम ही है यूनिट वेक्टर। तो mod vector A mod vector B sine theta, okay, और ए क्रॉस बी, ये हो गया बेटा आपके पास इसका मैग्नीट्यूड। क्लियर है? तो ये बेटा आपका क्या निकल आएगा, ये ये आपका मैग्नीट्यूड निकल आएगा। क्लियर है बेटा? ये आपका मैग्नीट्यूड हो गया। अब यहाँ से आप साइन थीटा की वैल्यू निकाल सकते हैं। किसकी वैल्यू? साइन थीटा की, जो आपको मदद करेगा एंगल निकालने में। तो व्हाट इज साइन थीटा, देखिए आपको यहाँ पे साइन थीटा निकालना है, तो sine theta is equals to, okay, sine theta is equals to देखिए क्या हो जाएगा, mod of A cross B upon mod A mod B. Clear है? तो ये क्या बन जाएगा बेटा, angle between, angle between two vectors. Clear है? ये आपके पास बन जाएगा angle between two vectors. Done. This is the formula for angle between two vectors. ठीक, अगर चलिए इस, अब इसके बाद हम देखते हैं स्पेशल केसेस। तो क्या क्या देख लिया हमने, हमने दोनों वेक्टर का मैग्नीट्यूड देख लिया, हमने दोनों वेक्टर का आ, हमने देख लिया कि दोनों वेक्टर के बीच का एंगल क्या होता है। अब हम देखते हैं इसके लिए स्पेशल केसेस, केसेस, ठीक है ना। देखिए अगर दो वेक्टर आपके पास ए हैं और बी हैं जिनके बीच का एंगल थीटा है, तो आपने देखा कि A mod A, A cross B equals to mod of vector A mod of vector B sine theta और कितना बेटा एन कैप। क्लियर है? अगर दोनों वेक्टर पैरेलल हैं, दोनों वेक्टर क्या है बेटा, पैरेलल है। अगर दोनों वेक्टर पैरेलल है, मैंने बताया था आपको कि थीटा जो होता है इस तरीके से लिया जाता है, this is between vector A and vector B, ये थीटा होता है। अगर दोनों वेक्टर पैरेलल है बेटा तो थीटा कितने डिग्री होगा, जीरो डिग्री। तो in that case A vector B equal to mod A mod B, जो भी होंगे साइन जीरो बेटा जीरो हो जाएगा इंटू एन कैप। क्लियर है बेटा? अब साइन जीरो जीरो होता है तो जीरो से सब कुछ जीरो हो जाएगा, तो your answer will be zero vector. क्या होगा बेटा? याद रखिएगा क्रॉस प्रोडक्ट में आंसर जीरो वेक्टर ही आएगा, कभी जीरो मत रख दीजिएगा। मैग्नीट्यूड जीरो दे सकते हो क्योंकि जीरो वेक्टर का मैग्नीट्यूड होता ही नहीं कुछ, जीरो होता है। क्लियर हुआ?
तो बेटा ए क्रॉस बी की वैल्यू यहाँ पे क्या आ रही है? ज़ीरो आ रही है। डन। सो दिस इज, ये हो गया पहला केस आपका when two vectors are parallel. Second देखिए बेटा, अगर आपके दोनों वेक्टर एंटी पैरेलल हैं, क्या है बेटा?
Anti
Anti parallel means theta equals to 180 degree. Okay, anti parallel है, थीटा इक्वल टू 180 डिग्री। तो इन दैट केस बेटा क्या बनेगा? Vector A cross B again zero हो जाएगा। क्यों? क्योंकि साइन 180 हो जाएगा और साइन 180 की वैल्यू कितनी होती है?
zero
जीरो। तो वेक्टर अगर पैरेलल हो या एंटी पैरेलल हो और you can say collinear हो, क्या हो?
collinear
कोलिनियर, एक ही लाइन पे होंगे तो आइदर पैरेलल होंगे या एंटी पैरेलल होंगे, तो क्या होगा उनका डॉट क्रॉस प्रोडक्ट जीरो।
zero
ठीक है ना। तो ये देख के हम समझ सकते हैं कि अगर क्रॉस प्रोडक्ट जीरो है तो वेक्टर एंटी पैरेलल या पैरेलल हो सकते हैं। ठीक है। Third case, if vectors are perpendicular to each other, okay, अगर वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है, दोनों के बीच का एंगल कितने डिग्री है? 90 degree. So vector A cross vector B equals to mod of vector A mod of vector B sine 90 into n cap. Okay, condition क्या बन जाएगी? साइन 90 कितना हो जाएगा? 1 हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा?
one
1 हो जाएगा। तो mod A cross B equals to mod A, sorry mod लगाना नहीं था मुझे, A cross B equal to mod A mod B, okay, into कितना? एन कैप। तो ये हो गई आपकी किसकी कंडीशन? परपेंडिकुलरिटी की। किसकी कंडीशन हो गई?
perpendicular
अब इसमें एक चीज और है, अगर आप दोनों तरफ का मैग्नीट्यूड ले लें, देख लीजिए मैग्नीट्यूड लेकर के, अगर आपने इधर का भी मैग्नीट्यूड ले लिया और इधर का मैग्नीट्यूड, तो जो ऑलरेडी मैग्नीट्यूड है उसको फर्क तो पड़ता नहीं है। Mod of A magnitude of B, n cap का मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा? 1। क्लियर है? सो कंडीशन बनी, अगर ऐसा हो जाए इसका मतलब दोनों वेक्टर क्या थे? एक दूसरे के परपेंडिकुलर थे। दोनों वेक्टर क्या थे बेटा एक दूसरे के?
perpendicular
जी हाँ, ठीक है ना। तो ये कंडीशन तब वैलिड है जब दोनों वेक्टर एक दूसरे के क्या होंगे? परपेंडिकुलर। क्लियर है? परपेंडिकुलरिटी के लिए ये वाली कंडीशन वैलिड है, है ना। तो कोई पूछे आपसे कि mod of vector A cross B equal to mod of vector A और मॉड ऑफ वेक्टर बी कब होगा, तो आंसर होगा जब थीटा इक्वल्स टू कितने डिग्री?
ninety
90 डिग्री। क्लियर हो गया? बोलिए क्लियर है?
clear
चलिए अब देखिए इसके बाद हमने आपको ए क्रॉस बी दिखा दिया, जरा बी क्रॉस ए देख लेते हैं। अभी आपने देखा ए क्रॉस बी और अब देखेंगे हम लोग बी क्रॉस ए। थोड़ा सा फर्क है ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए में, उस फर्क को समझने की कोशिश कीजिए।
तो मैं कह रहा था ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए में थोड़ा सा फ़र्क है, पहले भी बताया है थोड़ा सा, बट इस बार डायग्रामेटिक तरीके से और एक्सप्लेन करूँगा। ये बेटा ए है और ये बी है आपका, ओके, और यहाँ क्या जाएगा, A cross B, if you turning A towards B, और ये क्या बनेगा बेटा, इसका यूनिट वेक्टर एन कैप बनेगा कि नहीं बनेगा? और आप लिखेंगे ए क्रॉस बी कितना होगा, A cross B equals to mod of vector A mod of vector B, mod ना भी लगाए तो मॉड ही समझा जाएगा, साइन थीटा इनटू, अब इसको डायरेक्शन देने के लिए कौन काम कर रहा है, एन कैप, कौन काम कर रहा है, एन कैप। अब दूसरे नज़रिए से देखिए जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है। अगर आप बी को इस बार ए की तरफ टर्न कर रहे हैं तो देखिए जो वेक्टर जनरेट होगा वो इस डायरेक्शन में ऊपर जनरेट नहीं होगा, वो नीचे जनरेट होगा। होगा कि नहीं होगा?
हाँ।
And this vector, the complete vector is called B cross A. B cross ऊपर वाले वेक्टर का अगर यूनिट वेक्टर एन कैप कहलाता था तो नीचे वाले वेक्टर का क्या unit vector minus N cap कहलाएगा कि नहीं कहलाएगा?
ए। हाँ।
अगर ऊपर का unit vector plus N cap था तो नीचे का क्या माइनस एन कैप नहीं होना चाहिए? होना चाहिए। तो बेटा क्या बन जाएगा इसका definition vector B cross A का? देखिए वेक्टर बी क्रॉस ए की डेफिनेशन बनेगी vector B cross A equal to mod of vector B या मॉड ऑफ वेक्टर ए। इस तरह मॉड है, कोई फर्क नहीं पड़ता, चाहे पहले लिखो बाद में लिखो, ए बी भी लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, इनटू साइन, दोनों के बीच का एंगल थीटा, ओके। डायरेक्शन जो है बेटा वो क्या है, minus N cap, that's why बेटा ये माइनस बाहर आ जाता है।
Minus N.
So B cross A equals to negative of A B sine theta into N cap, और A B sine theta N cap किसके इक्वल है भैया, ए क्रॉस बी के। देख लो ये चीज सेम ही ना है, A B sine theta N cap. So B cross A equals to negative of A cross B.
A cross B.
इस तरीके से बी क्रॉस ए जो होता है, ए का क्या होता है, नेगेटिव होता है। क्लियर? तो ये आपका जो है क्रॉस प्रोडक्ट का मेन डेफिनेशन पूरा हो चुका है। अब हम पढ़ते हैं cross product of two vector in component form. Component form को समझने के लिए हमें cross product of unit vector करना पड़ेगा। Okay, so our next topic is cross product of unit vector ठीक है? यूनिट वेक्टर की ओर हम थोड़ा देर में जाते हैं, बट हम ये देखते हैं कि अगर हम दो सेम वेक्टर का CROSS PRODUCT करते हैं तो हमें क्या मिलने वाला है। दोनों सेम वेक्टर। अब सीधी सी बात है भाई, दोनों सेम वेक्टर सेम डायरेक्शन में होंगे, खुद के साथ खुद का CROSS PRODUCT, तो खुद खुद के साथ कितना एंगल बनाएगा, जीरो डिग्री, ये सो नो। तो यदि इसको खोल दोगे आप तो mod vector A again mod vector A sine कितना, जीरो डिग्री, एंड कितना बेटा, एन कैप, तो ये तो जीरो हो जाएगा कंप्लीटली, तो आंसर कितना हो जाएगा बेटा, जीरो।
Zero.
तो खुद का खुद के साथ क्या हो जाएगा, जीरो वेक्टर, है ना। देखिए वहाँ पे क्या हो रहा था याद होगा आपको, A dot A equals to mod of A का स्क्वायर, बहुत इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी। और यहाँ पे ए क्रॉस ए कितना होगा बेटा,
Zero.
वेक्टर ना भूले लगाना, जीरो वेक्टर, ठीक है।
हाँ, zero.
तो अब मैं यूनिट वेक्टर को लेकर के करना चाहता हूँ। देखिए हमारे जो एक्सियल यूनिट वेक्टर है मैंने आपको बताए हैं, हमारे तीन एक्सेस हैं। अब जिस कमरे में बैठे हैं ये एक्स एक्सेस मान लीजिए, उधर वाले को ये वाई एक्सेस मान लीजिए, और ये जो है परपेंडिकुलर जो एक्सेस होता है वो कौन सा होता है बेटा, जेड एक्सेस।
Z.
एक्स एक्सेस के अलोंग जो यूनिट वेक्टर होता है इसको आई कैप बोलते हो आप लोग। वाई एक्सेस के अलोंग यूनिट वेक्टर को आप क्या बोलते हो बेटा, जे कैप, ठीक है, इसे आप जे कैप बोलते हो। अभी मैं यहाँ पर ये एंगल कितनी डिग्री है, 90, और ये भी बाहर जा रहा है, ये भी कितना बेटा 90, क्लियर है। और ये आपके जहाँ फर्श पे आप बैठे हुए हो तो दो एजेस मिल रही हैं बेटा, ये भी कितने डिग्री होता है, 90, ठीक है ना।
Ninety.
तो मतलब ये भी अपना 90 ही है इस तरीके से। अब मैं आई कैप और जे कैप का CROSS PRODUCT कर रहा हूं। देखिए अगर मैं आई को जे कैप की तरफ क्रॉस करूंगा, आई को जे की तरफ टर्न करूंगा, if I turn I towards J, so your result will be mod of I cap mod of J cap sine दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री इनटू परपेंडिकुलर दोनों का यूनिट वेक्टर। तो आपको पता है बच्चों कि दोनों के परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर आई और जे के क्या होता है, दैट इज के कैप। बोलिए होता है कि नहीं होता, क्योंकि लेना है यूनिट वेक्टर दोनों के perpendicular, so it will be here multiply by K cap.
हाँ।
Clear है। अब मैं वैल्यू पुट करता हूं बेटा, mod of I cap 1 होगा, mod of J cap 1 होगा, साइन 90 इक्वल टू कितना हो जाएगा बेटा, 1 हो जाएगा, इंटू कितना, K cap.
के
So your answer will be K cap.
के
तो I cap into J cap equal to कितना हो जाएगा, के कैप।
ठीक है।
अब आप J cap into I cap करो, इंटू नहीं बोलना चाहिए, माफ कीजिएगा मुझे क्रॉस बोलना चाहिए, J cap cross K cap करो आप। तो again mod of J, sorry गलत कर दिया मैंने, I cap cross J cap सिखाया ना मैंने आपको, तो J cap cross I cap सिखाऊंगा। क्या बनेगा, mod of J cap ठीक है ना? Mod mod of A mod of B sine again बेटा 90 डिग्री है, क्लियर? मगर पहले के कैप बन रहा था, अब नीचे की तरफ बनेगा। बोलिए बनेगा कि नहीं बनेगा?
हाँ।
इस बार बेटा आपका जो वेक्टर जनरेट होगा वो डाउनवर्ड जनरेट होगा, बिकॉज आप जे को के की तरफ, जे को आई की तरफ मूव कर रहे हो,
हाँ।
तो क्या बनेगा बेटा बताइए? Minus k cap. So here it will be minus k cap. Clear? So answer कितना हो जाएगा? One into one into one into minus k cap. Finally your answer equals to minus k cap. Clear बन जाएगा जी।
यस।
तो आपके पास i cap cross j cap equal to k cap and j cap cross i cap equal to minus k cap. Clear है? यस। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं, आप क्या कर सकते हैं इसको याद करने के लिए, समझने के लिए। आपने जब आई को जे की तरफ मूव किया तो क्या आ गया? के आ गया। जब आप के को आई की तरफ मूव करोगे तो क्या आ जाएगा? जे आ जाएगा। और जब आप जे को के की तरफ मूव करोगे तो क्या आ जाएगा? आई आ जाएगा। ठीक है ना? तो एक आपके पास एक ट्रिक टाइप का मैं आपको बना करके दे देता हूं इस तरीके से। This is i cap, j cap, k cap. Clear? एक ट्रिक टाइप से आपको हमेशा फायदा करेगी, है ना। अगर आप आई को जे की तरफ मूव करेंगे तो आपको क्या मिलेगा बेटा? के कैप मिलेगा। देखिए इधर से, है ना। So if you moving I cross J, answer will be बेटा कितना? के कैप। अगर जे को के की तरफ मूव करेंगे तो अगला आंसर मिलेगा I cap. J cross K vector equal to I vector, I cap. And अगर के को आई की तरफ मूव करेंगे तो क्या मिलेगा आपको? जे कैप। क्लियर है?
हाँ।
K cross I equal to J cap. इसका रिवर्स भी आप जान चुके होंगे। अगर जे क्रॉस के करेंगे, जे को किस, सॉरी उल्टा, अगर जे क्रॉस आई करेंगे तो उल्टा हो जाएगा माइनस के कैप।
माइनस
ठीक है, अगर आप K cap cross J cap करेंगे कितना आ जाएगा?
माइनस छः।
माइनस आई कैप। और अगर आप I cap cross K cap करेंगे कितना आ जाएगा? माइनस जे कैप। क्लियर है?
क्लियर।
तो इस तरीके से ये रूल्स आप जो है याद कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए अब हमारा ये होने के बाद आता है cross product in component form, ठीक है ना। जो हमारा टॉपिक है वो है Cross product in form of components. देखिए, हम कंपोनेंट फॉर्म की बात कर रहे हैं, यानी कि रेजोल्यूटेड वेक्टर की बात कर रहे हैं हम आप एक तरीके से। रेजोल्यूटेड मतलब कि यदि कोई वेक्टर ए है तो यदि इसको आप ब्रेक करके रेजोल्यूट करके थ्री में लिखते हो तो आपके पास क्या बन जाता है, A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap.
ठीक है।
ये हो गया रिजॉल्व। और वेक्टर बी है ऐसे, सेकेंड वेक्टर वेक्टर बी, तो वेक्टर बी को आप लिखेंगे B X I cap plus B Y J cap plus B Z K cap.
ठीक है।
ये हो गया। अब आपको इन दोनों वेक्टर्स का CROSS PRODUCT करना है, ए क्रॉस बी। तो कैसे कर सकते हैं? इनिशियली आप इनको लिख दें ऐसा, A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap cross B X I cap plus B Y J cap plus B Z K cap. अब आप वन बाई वन देखिए क्या करेंगे आप, आप मल्टीप्लाई करेंगे सबसे पहले ए एक्स आई कैप का पूरे के साथ। So A X I cap cross B X I cap plus B Y J cap plus B Z K cap. फिर बारी किसकी आएगी, ए वाई जे कैप की आएगी, वो भी पूरा इससे मल्टीप्लाई होगा। फिर लास्ट में बारी किसकी आएगी, ए जेड के कैप की, वो भी पूरा मल्टीप्लाई होगा। होगा कि नहीं होगा?
हाँ।
और अभी बहुत बड़ी प्रोसेस बाकी है। अब ए एक्स आई कैप का बी एक्स आई कैप के साथ करेंगे तो ए एक्स बी एक्स तो कोफिशिएंट है, कौन I cap cross I cap जो कि जीरो वेक्टर होता है, क्या होता है।
ज़ीरो।
फिर अगला हो जाएगा ए एक्स बी वाई और अंदर होगा I cap cross J cap.
J.
ऐसे चलते जाएँगे और थ्री थ्री ज़ा नाइन कंपोनेंट बनेंगे। ये देखिए बहुत बड़ी प्रोसेस हो गई, हो गई कि नहीं हो गई? तो इससे बचने के लिए एक डिटर्मिनेंट रूल तैयार किया जा सकता, मतलब सब कुछ होने के बाद इस रिजल्ट को हम डिटर्मिनेंट वे में सॉल्व इजी करके लिख सकते हैं। क्या होगा बेटा डिटर्मिनेंट का फॉर्मूला? अगर दो वेक्टर हैं आपके पास ए और बी, तो डिटर्मिनेंट रूल याद कीजिए। यहाँ पे I cap J cap K cap.
ठीक है।
सबसे पहले बेटा वेक्टर ए, फर्स्ट वेक्टर के component A X A Y A Z और B X B Y B Z. आ गया समझ में? अब आप इसको सॉल्व कर दीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा, जो वेक्टर आएगा वो आपका ए क्रॉस बी आ जाएगा। क्लियर है?
क्लियर।
अब चलते हैं next, geometrical meaning of cross product. तो ज्योमेट्रिकल मीनिंग पढ़ते हैं।
देखिए बेटा, तो ज्योमेट्रिकल मीनिंग में हमारे दो इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है। नंबर वन है area of triangle, area of triangle.
Triangle.
तो बेटा एरिया ऑफ ट्रायंगल, अगर आपके पास दो वेक्टर हैं जो किसी ट्रायंगल की दो एडजेसेंट साइड को बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं बेटा? दो एडजेसेंट साइड को, तीसरी साइड से हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना, जो भी होगी उससे कोई मतलब नहीं है।
Side.
तो बेटा मैं बोलूँगा इसका एरिया कितना होगा इस ट्रायंगल का, अगर दो ट्रायंगल दो साइड्स हैं और हमें इसका एरिया बताना है बेटा, तो इसका area one by two mod of A cross B. बहुत सो से सिंपल, एकदम सिंपल है, समझ में आ गया?
हाँ।
तो क्या करना है आपको, ए क्रॉस बी का मॉड निकाल के हाफ कर दोगे तो एरिया आ जाएगा। क्या आ जाएगा? एरिया। तो इस तरीके से आपको अगर कोई ट्रायंगल दिया है आप उसका एरिया निकाल सकते हो। अगला है नेक्स्ट इसका एप्लीकेशन है, this is first application. Second application है बेटा area of parallelogram. Second application है
Area of parallelogram.
Area of parallelogram. तो पैरेललोग्राम का एरिया का फॉर्मूला देखिए, अगर आपके पास दो वेक्टर हैं और they representing two adjacent side of a parallelogram, ये देखिए ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है, क्लियर। अब ध्यान से देखिए भाई, पिछले बार मैं क्या कर रहा था, ये डायगोनल लेकर के इसका एरिया निकाल रहा था तो ट्रायंगल बन रहा था। अगर मैं इसी को डबल कर दूंगा, टू टाइम्स कर दूंगा, तो क्या बन जाएगा? पैरेललोग्राम।
Parallelogram.
तो मेरे पास क्या एरिया था, one by two vector A into vector B, ये ट्रायंगल का था। अगर मैं इसको डबल कर देता हूं तो टू से टू क्या हो जाएगा, कैंसिल, और मॉड भी था, सॉरी, ओके।
Cancel.
सो आंसर कितना आ जाएगा बेटा, only mod of vector A cross vector B. तो ये जो है बेटा जितना आंसर आएगा square unit, this is called area of the parallelogram. Clear हो गया? तो ये हमारा एरिया ऑफ पैरेललोग्राम बनेगा।
Clear.
तो यहाँ पर हमारी VECTOR PRODUCT की थ्योरी यहाँ पे हमारी फिनिश हो जाती है। ओके, चलिए अब करते हैं इसके कुछ बेहतरीन न्यूमेरिकल्स। देखिए एक सवाल उठाता हूं मैं आपके सामने। क्वेश्चन क्या है मैं लिख रहा हूं यहाँ पे। क्वेश्चन है find two unit vectors, find two unit vectors which are perpendicular to both which are, ये परपेंडिकुलर का साइन है टू बोथ। कौन कौन से वेक्टर, वेक्टर u, vector u दिया गया है आपको two I cap plus J cap minus two K cap, this is vector u. और v vector आपको दिया गया बेटा I cap plus two J cap minus two K cap, ये आपको दिया गया है v। और दोनों के परपेंडिकुलर आपको वेक्टर, यूनिट वेक्टर निकालना है। ओके, दोनों के परपेंडिकुलर। तो मैंने अभी आपको बताया कि दो वेक्टर के परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर क्या होता है बेटा, ये u है, ये v है। ओके, तो एक तो परपेंडिकुलर ये निकल सकता है बेटा इसके, एक प्लस एन कैप निकल सकता है और एक निकल सकता है क्या, माइनस एन कैप। तो कुल मिला के एन कैप निकाल करके हम एक बार प्लस यूज करेंगे और एक बार माइनस यूज करेंगे। तो दोनों के परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला बताया गया था आपको। दो वेक्टर ए और बी के परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला क्या होता था, N cap equals to vector A cross B upon mod of A cross B, यही था फॉर्मूला।
हाँ।
ये था दोनों के परपेंडिकुलर का फॉर्मूला। तो अब फिलहाल एन कैप की, एन कैप निकालना है, बट हमको यू और वी के लिए निकालना है। तो हेयर क्या सेट होगा formula, N cap equal to vector u cross vector v upon mod of u cross v। Clear? तो हमें u cross v निकालना है।
ये
तो आइए हम u cross v सबसे पहले निकालते हैं। तो u cross v equals to कैसे बनेगा, देखिए u cross v मैंने बताया था कि आपको लगाना है एक determinant i cap j cap k cap. First vector two one minus two, first vector के कंपोनेंट क्या है two one minus two. Second vector के कंपोनेंट क्या है वन टू माइनस टू, है कि नहीं है, वन टू माइनस टू।
हाँ।
अब इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए। सबसे पहले प्लस आई कैप या I cap, one minus two जा माइनस टू और टू टू जा फोर का माइनस का फोर है तो ये बन जाएगा प्लस का फोर, बिकॉज एक माइनस साइन और आता है। पहला साइन प्लस होता है, दूसरा sign minus J cap, two minus two जा माइनस फोर और माइनस वन टू जा टू तो प्लस का टू हो जाएगा। लास्ट प्लस का के कैप, टू टू जा four minus one. Okay, so this will be I cap minus two plus four two हो जाएगा, minus J cap minus four plus two minus two और के कैप फोर माइनस वन थ्री हो जाएगा। क्लियर?
तो ये हमारा बन जाएगा two i cap minus two plus two j cap
Three K
plus three k cap. ये हमारे पास आ गया vector P cross Q vector. Clear है? अब हमें इसका मैग्नीट्यूड निकालना है तो mod of vector P cross Q equal to under root first component का स्क्वायर प्लस सेकेंड का प्लस थर्ड कंपोनेंट का स्क्वायर।
seven
ये हो जाएगा बेटा four plus four plus nine under root seventeen.
seven.
चलिए तो अब हम बनाते हैं unit vector n cap equals to P cross Q divided by mod of P cross Q equals to P cross Q क्या बनेगा? Two i cap plus two j cap plus three k cap, two i cap plus two j cap plus three k cap divided by under root seventeen. ठीक है, और आप चाहें तो दोनों को प्लस माइनस परपेंडिकुलर ले लें तो यहाँ भी क्या जाएगा, प्लस एंड माइनस, और यही आपका आंसर होगा। क्लियर है बेटा? नोट कर लें इसे।